Hello and welcome to Competology Academy. और आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि plastic as a pollutant of water bodies. तो देखिए, plastic जो है उसकी pollution throughout world wide बहुत ज़्यादा है और इस पर डिफरेंट टाइम पे इशूज़ उठाए गए हैं और इस पर रिसर्च भी होते रही है कि इसे कैसे या तो रिप्लेस किया जाए या तो इसे रिसाइकल किया जाए या इसे बायोडिग्रेडेबल बनाया जाए। तो बहुत सारे इशूज़ आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पे plastic का pollution कम होने का नाम नहीं ले रहा है। डिफरेंट waterbodies हो गए, soil pollution है, इवन हम लोग जब plastic को बर्न करते हैं तो एयर pollution भी होता है हजार्डस गैसेस के कारण। तो यहाँ पे इस इशू को सॉर्ट आउट करने के लिए बहुत सारे रिसर्च चल रहे हैं और सबसे पहले यहाँ पर ये इस्टेब्लिश करना ज़रूरी है कि उससे कितना डैमेज हो रहा है, क्योंकि जब तक डैमेज प्रॉपरली गवर्नमेंट को और कॉमन पीपल को नज़र नहीं आएगा कि कितना इससे नुकसान हो रहा है, तब तक वो लोग इस चीज़ पे ध्यान देंगे नहीं। हालांकि गवर्नमेंट्स तो बहुत सारे इनिशिएटिव्स ले रही है, लेकिन कॉमन पीपल के बिहेवियरल चेंजेस नहीं आ रहे हैं। तो इन्हीं सब चीज़ों को आज डिस्कस करेंगे। माई सेल्फ Vidyanand Singh, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। और ये एक बहुत ही important issue exam point of view से environment एंड ecology के टॉपिक के लिए, तो इस वीडियो को आखिरी तक देखें, इसमें बहुत सारे इशूज आपके क्लियर होंगे। तो देखिए, सबसे पहले हिस्ट्री क्या रही है plastic की। plastic का इन्वेंशन जो है वो हुआ 1832 में, लेकिन इसमें डेवलपमेंट हुआ बैकेलाइट का, जो कि हार्ड plastic थी 1907 में, और वाइडली इसे यूज़ करना चालू किया सबसे पहले जर्मनी ने। जब वर्ल्ड वार वन और वर्ल्ड वार टू के समय उसे बैक ब्लॉकेड झेलना पड़ता था, तो उस समय वर्ल्ड वार वन के ही समय जर्मनी ने plastic को as a usable packaging material और डिफरेंट चीज़ों के लिए बहुत हद तक यूज़ करना शुरू कर दिया था। और ग्लोबली इसकी वाइड यूज़ पैकेजिंग मटेरियल के तौर पर 1950s में शुरू हुई और आज ये है कि सबसे ज़्यादा पैकेजिंग मटेरियल में यूज़ होने वाला मटेरियल है और इससे ज़्यादा मटेरियल कोई है नहीं, क्योंकि ये बहुत ईजिली मोल्ड हो जाता है, थिन साइज़ में भी इसे बनाया जा सकता है, इसकी गेज बहुत कम होती है और इसे ईजिली किसी भी शेप में मोल्ड किया जा सकता है। और यहाँ पर इससे पैकेजिंग मटेरियल बनाने के कारण जो मॉइस्चर से कंटेमिनेशन का और दूसरी चीज़ों का इशू नहीं रहता है। तो ये एक बहुत ही बेनिफिशियल मटेरियल है पैकेजिंग के लिए, बट इसके साइड इफ़ेक्ट्स जो हैं वो देखने को मिलते हैं हमें इन्वायरमेंटल डैमेज में। आप यहाँ पर चार पिक्चर्स देख रहे हैं, ये देखिए ये एक river साइड है और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि river साइड में कितना गार्बेज है, ये पूरा plastic मटेरियल है। ये एक कोस्ट है और यहाँ पर देखिए कि आप ये कोस्ट में लग ही नहीं रहा है कि ये कोस्ट है, लग रहा है कि ये एक डंपयार्ड है। और यहाँ पर ये परिस्थिति हुई है डिस्कार्डेड पैकेजिंग मटेरियल्स और plastic मटेरियल्स के कारण। और कोस्ट और river साइड या फिर soil pollution, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये soil pollution है, कितना ज़्यादा plastic मटेरियल यहाँ पर soil में दिख रहा है। ये सारी चीज़ें तो हैं सो हैं, लेकिन यहाँ पर ocean सी ocean फ्लोर भी अछूता नहीं रह गया। आप ये देखिए इस पिक्चर में ocean फ्लोर में हमें plastic बॉटल्स और डिफरेंट चीज़ें नज़र आ रही हैं। तो यहाँ पे इन सब इन्वायरमेंटल pollution के कारण बायोडाइवर्सिटी को बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है, वाटर कंटेमिनेशन बढ़ रहा है, soil कंटेमिनेशन बढ़ रहा है और plastic जो है वो बायोडिग्रेडेबल है नहीं, वो ज़्यादा से ज़्यादा डिसइंटीग्रेट होकर फाइन पार्टिकल्स में तब्दील हो जाएगा, लेकिन वो ख़त्म नहीं होता है। इसके कारण आदमी जो है सो देखिए waterbodies से ही जो है बेसिकली वाटर का परकुलेशन होता है, वाटर टेबल रिचार्ज होता है। प्लस क्या है कि यहाँ पर river से वाटर प्यूरिफाई करके डिफरेंट म्युनिसिपल एरियाज में सब जगह पे वाटर सप्लाई होती है, जो कि ड्रिंकिंग एज वेल एज हर एक डेली नेसेसिटी के लिए यूज होता है। और उसमें अगर फाइन plastic मटेरियल का कंटेमिनेशन रहेगा तो यहाँ पे उससे ये इशू आएगी कि वो ह्यूमन बॉडी में भी पहुंचेगा और जिसके कारण कि बहुत सारी बीमारियों का कारण बन जाता है plastic. और यहाँ पर देखिए इन सब चीज़ों की इशू को कम करने के लिए बहुत सारे स्टडीज़ किए जा रहे हैं। हाल फिलहाल एक स्टडी का रिपोर्ट और एनालिसिस रिलीज हुआ है जिसमें ये कहा गया है कि आठ दस में से आठ जो लीटर हमें waterbodies के आसपास मिलते हैं जिसका कि लिस्टिंग किया गया है वो plastic की होती हैं। यानी कि हमें कचरे के ढेर में किसी भी waterbodies के आसपास, चाहे वो रिवर्स हो, चाहे ओशंस हो, चाहे शोरलाइन हो, चाहे सी फ्लोर हो, हर जगह पे जो भी दस कचरे का मटेरियल जो मिला है, दस गार्बेज मिला है, उसमें से आठ जो है वो plastic के बने हुए हैं। तो आप समझ सकते हैं कि plastic का कंटेमिनेशन कितना ज़्यादा, यानी कि अभी अगर हम लोग परसेंटेज के हिसाब से देखें तो 80 परसेंट जो कंटेमिनेशन या पॉल्यूटिंग मटेरियल है waterbodies के आसपास या उनके अंदर, वो plastic का बना हुआ है। और इसमें आपको bags, bottles, food containers, cutleries और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि मिलेंगी। और ये ऑलमोस्ट आधा है जो ह्यूमन मेड ऑब्जेक्ट्स हैं plastic के ग्लोबल स्केल पे, यानी कि ये चार पांच चीज़ें ही जो हैं सो आधा अकाउंट करती हैं। यानी कि दस में से हमें आठ जो हैं plastic के मटेरियल मिले गार्बेज, और इन आठ में से चार जो हैं वो यहाँ पर बैग्स हैं, बॉटल्स हैं, फूड कंटेनर्स हैं, डिस्कार्डेड कटलरी मटेरियल्स हैं जो कि यूज एंड थ्रो के होते हैं, रैपर्स हैं जैसे कि आपको चॉकलेट्स के मिलते हैं, लेज के, कुरकुरे के और बहुत सारी चीज़ों के मिलते हैं।
और उसके बाद फिर ड्रिंक्स के जो होते हैं बॉटल, कोल्ड ड्रिंक्स के, सॉफ्ट ड्रिंक्स के, इन सब चीज़ों के जो बॉटल्स हैं ये हैं। तो half of the manmade objects जो हैं plastic के ग्लोबल स्केल पे, वो सिर्फ इन सब चार पाँच चीज़ों में मिलते हैं। और ये 44% ऑफ द plastic लीटर जो है वो मिलता है हमें कहाँ पे, वो टेक आउट फूड्स और ड्रिंक्स में। जैसे कि अभी देखिए कन्वीनियंस सबसे बड़ी चीज़ हो गई है ह्यूमन लाइफ में। समय किसी के पास ज़्यादा है नहीं, लोग घर से खाना लेकर चलना नहीं चाहते हैं, और जो टेक अवे फूड्स हैं वो पैकेज करके आपको मिलेंगे प्लास्टिक्स में ही, चाहे वो सॉफ्ट ड्रिंक्स का हो या फिर आपको कोई भी ईटिंग मटेरियल हो, हर चीज़ आपको डिस्पोजेबल मटेरियल में ही मिलेंगे, डिस्पोजेबल पैकेजिंग गुड्स में मिलेंगे और वो plastic के बने होते हैं। और इसके कारण अभी 44% जो है ये सारा कुछ बना होता है plastic से। और लोगों की ह्यूमन बिहेवियर है कि यहाँ पर ये लोग उसे लेंगे, अपनी गाड़ी में चल रहे हैं, खा रहे हैं और कहीं पर भी विंडोज नीचे किया और फेंक दिया। उसके कारण यहाँ पर ये चीज़ें हमेशा हर जगह मिलती हैं। बहुत कम लोग ऐसे आपको मिलेंगे कि ये से प्रॉपरली डिस्पोज ऑफ करते हैं डस्टबिन्स में। हालाँकि अभी बड़े बड़े म्यूनसिपल एरियाज में ये भी देखने को मिला है कि डस्टबिन्स की भी कलर कोडिंग कर दी गई है, एक ग्रीन कलर का मिलेगा, एक ब्लू कलर का मिलेगा। ग्रीन कलर में जो बायोडिग्रेडेबल मटेरियल्स होते हैं उसे फेंकना होता है, ब्लू कलर वाले में प्लास्टिक्स और जो नॉन बायोडिग्रेडेबल मटेरियल्स हैं उसे फेंकना होता है। लेकिन यहाँ पर आधे से अधिक लोगों को ये चीज़ पता ही नहीं है। प्लस यहाँ पर क्या है कि लोग इतना ध्यान भी नहीं देते हैं इन सब चीज़ों पर। सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि लोग जो डिस्पोजेबल मटेरियल है भी उसे जाकर वो लोग डस्टबिन में नहीं फेंकते हैं, वो कहीं भी फेंक देते हैं। इसके कारण यहाँ पर ये इशू हो रहा है कि ये सारी चीज़ें एंड अप हो रही हैं ड्रेनेज सिस्टम में, रिवर्स में, लेक्स में, ओशंस में, और यहाँ पर ये कंटेमिनेशन फैल रहा है। और इसमें सबसे ज़्यादा जो गार्बेज मटेरियल है वो सिंगल यूज़ पैकेजिंग मटेरियल का है, यानी कि एक बार उसे यूज़ किया गया और यूज़ करके थ्रो कर दिया गया और वहाँ पर वो लिटर के रूप में फिर फैल रहा है। इन सब चीज़ों को रोकने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और यहाँ पर जो स्ट्रेटेजिक चीज़ें बताई जा रही हैं कि इसे कैसे हैंडल किया जाए, इसे कैसे रोका जाए, उसमें सबसे पहली चीज़ बताई जा रही है कि अगर पॉसिबल हो तो रिप्लेस करें plastic को टेक आउट फूड जॉइंट्स पे और ड्रिंकिंग जो बेवरेजेस मिलते हैं उनके पैकेजिंग के लिए जो कि plastic में अभी मिल रहे हैं, उसे बायोडिग्रेडेबल या इजीली डिग्रेडेबल मटेरियल से रिप्लेस किया जाए। इसमें अभी बहुत सारे इनिशिएटिव चल भी रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई फ्रूटफुल आउटकम मिला नहीं है। अभी भी बहुत सारे टेकआउट्स पे यहाँ पर देखने को मिलेगा आपको कि पेपर कप्स यूज़ होते हैं, लेकिन वहाँ पर भी एक इशू है कि पेपर कप्स के अंदर की जो लाइनिंग होती है, जैसे कि ये आपका कप का आउटर कोर है, लेकिन इसके अंदर की जो लाइनिंग होती है वो भी अभी भी बहुत थिन plastic मटेरियल की ही होती है। और उसके कारण यहाँ पर क्या होता है कि फिर भी फाइन पार्ट ऑफ पार्टिकल्स जो थिन plastic के हैं वो एंड अप होते हैं नेचर में, environment में ही, और उसके कारण यहाँ पर फिर से कंटेमिनेशन फैलता ही फैलता है। दूसरी चीज़ यहाँ पर क्या की गई है, कही गई है कि गवर्नमेंट जो है रेगुलेटरी बैन्स लगाए, यानी कि यहाँ पर गवर्नमेंट स्ट्रिक्ट रेगुलेशंस लगाए कि plastic मटेरियल्स आपको नहीं यूज़ करना है। अभी बहुत सारी चीज़ों में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बैन लगाया भी है। पहले गुटखे की पैकेजिंग होती थी plastic में, अब वो पेपर रैपर्स में आने लगे हैं। हालांकि उसमें भी अभी भी अंदर की लाइनिंग, जैसा कि हमने यहाँ पे डिस्कस किया कि अभी भी जो अंदर की लाइनिंग है यहाँ पे वो थिन plastic की ही यूज़ होती है। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें कि अब plastic नहीं जैसे मिलता है। जैसे कि पहले राशन की दुकान पे लोग जाते थे तो हमेशा plastic के बैग में ही उन्हें राशन मिलता था, अब वहाँ पर पेपर बैग्स यूज़ होने शुरू हो गए हैं। ऐसे बहुत सारे चेंजेस आए हैं, बट स्टिल अभी हमें बहुत और सारे चेंजेस लाने की ज़रूरत है। और इसमें government initiative plus human behavioural changes बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इसमें सबसे बड़ा ह्यूमन बिहेवियरल चेंज क्या हो सकता है, डिपॉजिट रिफंड स्कीम। देखिए, ह्यूमन बिहेवियर तब तक नहीं चेंज होगा जब तक उन्हें कोई इंसेंटिव नहीं मिले। और यहाँ पर ये जो स्टडी है यही स्ट्रेटेजी बता रही है कि यहाँ पे अगर ह्यूमन बिहेवियर चेंजेस चाहिए तो डिपॉजिट रिफंड स्कीम्स लाने पड़ेंगे। क्योंकि देखिए, जैसे ही लोग अपने खाने को ख़त्म करते हैं या अपने ड्रिंक्स ख़त्म करते हैं वो इमीडिएटली उसे थ्रो आउट कर देते हैं जो पैकेजिंग मटेरियल रहता है। लेकिन अगर उन्हें ये इंसेंटिव मिले कि अगर मैं इसे जाकर जहाँ से मैंने ये चीज़ें खरीदी है या और भी बहुत सारे कलेक्शन सेंटर्स हैं वहाँ पर अगर हम इसे जाकर डिपॉजिट करते हैं तो हमें इसके बदले में कुछ पैसे मिलेंगे या कूपन्स मिलेंगे, वट एवर इट इज़, कोई इंसेंटिव रहेगा, तो वो उसे कैरी करना बेनिफिशियल समझेंगे और वो उसे यहाँ वहाँ फेंकेंगे नहीं और वो प्रॉपर कलेक्शन सेंटर पे डिपॉजिट करेंगे और जो भी उन्हें बेनिफिट्स इंसेंटिव्स मिलने होंगे मिलेंगे। तो यह बिहेवियरल चेंज लाने के लिए हमें शुरुआत इंसेंटिव से करनी पड़ेगी और एक बार इंसेंटिव से बिहेवियरल चेंजेस आ गए तो उसके बाद फिर ये प्रॉब्लम अपने आप धीरे-धीरे कम हो जाएगा। तो इस चीज़ पर हमें ध्यान देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सेकंड थिंग यहाँ पर देखेंगे कि जो ये देखिए, ये पैसिफिक रीजन और यहाँ पे जो गार्बेज पैच है ओशंस में, ओशंस में डीप ओशंस में हमने ocean फ्लोर्स में भी देखा कि प्लास्टिक्स के गार्बेजेस हैं, लेकिन जो जायर्स हैं, ओशनिक जायर्स के बारे में हम लोग डिफरेंट जायर्स जो हैं उन वर्ल्ड के डिफरेंट ओशंस में, उसकी डिस्कशन हम लोग डिफरेंट वीडियो में ज्योग्राफी के प्लेलिस्ट में मिल जाएगी आपको, वहाँ पर करेंगे। और ये जो जायर्स हैं यहाँ पर काम वाटर होता है, तो जो भी ओशंस में डिफरेंट मटेरियल्स रहते हैं, इधर उधर से फ्लो होकर जायर्स के सेंटर में आकर डिपॉजिट हो जाते हैं और यहाँ पर तैरते रहते हैं। और ये जो दोनों जायर्स हमें दिख रहे हैं, ईस्टर्न गार्बेज पैच और western garbage patch of Pacific इसे नाम दिया गया है। यहाँ पे प्लास्टिक्स के गार्बेजेस का एक बहुत बड़ा अमाउंट जमा हो गया जायर्स के कारण। और ये जो है यहाँ पे आकर जमा हो गए हैं कहाँ से? सबसे पहली इसमें जो मेजर कंट्रीब्यूशन है फिशिंग गियर्स की। जैसे फिशिंग गियर्स में नेट्स यूज़ होते हैं, बबल्स यूज़ होते हैं जो नेट्स को ऊपर फ्लोट करवाते हैं, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, पैकेजिंग मटेरियल्स होते हैं, या फिर लोग खुद ही जो फिशिंग बोट्स पे जाते हैं वो पैकेज्ड गुड फूड्स और बहुत सारी चीज़ें लेकर जाते हैं, तो वो यहाँ पे इसे डिस्कार्ड करते हैं ocean में और वही जाकर वहाँ पर जमा हो रही है। और इसमें देखिए बिगेस्ट प्रॉब्लम जो है ओशनिक ओपन ocean का वो है plastic नेट्स एंड रोप्स जो कि फिशिंग में यूज़ होती है। और ये जो डंप्ड फिशिंग नेट्स और रोप्स हैं यहाँ पर ये सबसे ज़्यादा दिक्कत दे रहे हैं मरीन वाइल्ड लाइफ को। बहुत सारे हमने ऐसे वीडियोस देखे हैं, बहुत सारे ऐसे न्यूज़ देखे हैं जिसमें कि कभी कोई मरीन लाइफ के गर्दन में अटक गया, वो उसमें इंटेंगल्ड हो गया, फंसकर मर गया, कट गया, या फिर बहुत सारे जो बड़े मरीन लाइफ्स होते हैं वो इन सब चीज़ों को खाने की चीज़ समझकर इंजेस्ट कर लेते हैं और वो उनके डाइजेस्टिव सिस्टम में अटक कर रह जाते हैं और वहाँ पर इनसे उनकी मौत भी हो जाती है। तो ये बिगेस्ट थ्रेट है। प्लस क्या है कि ये जो फाइन पार्टिकल्स प्लास्टिक्स के होते हैं डिसइंटीग्रेट होने के कारण, ये जब कोरल रीफ्स में पहुँचते हैं तो कोरल रीफ्स के जो पोर्स होते हैं वहाँ पर ये उन्हें क्लॉग कर देते हैं, बंद कर देते हैं, जिसके कारण कि कोरल रीफ्स भी कम होते जा रहे हैं, उनका भी ब्लीचिंग होता जा रहा है। और ये एक बहुत बड़ा इशू है कोरल ब्लीचिंग का भी। और यहाँ पर देखिए कि ये कहा गया है कि अगर हम लोगों ने इस इशू को पहले से ध्यान नहीं दिया तो विद इन ट्वेंटी ईयर्स ये जो अमाउंट है ये ट्रिपल हो जाएगा। ट्रिपल हो जाएगा यानी कि अभी जितना हम लोग यहाँ पर plastic से pollution फैला रहे हैं वो तीन गुना बढ़ जाएगा। तो अभी ही हम लोग देखते हैं कि किसी भी river साइड में आप पहुँच जाइए, वहाँ पर थोड़ा बहुत plastic का लिटर मिल ही जाएगा। और कुछ कुछ एरियाज तो ऐसे हैं जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं या अंडर डेवलप्ड कंट्रीज हैं, वहाँ पर इसकी इशू सबसे ज़्यादा देखी जा रही है, क्योंकि वहाँ पर इन सब चीज़ों पे इन्वायरमेंटल कंडीशन पे उतना ध्यान ही नहीं दिया जाता। उनके पास न तो फंड्स है, न मैन पावर है, न उनके पास इतना टाइम है कि वो अपनी इकोनॉमिक एक्टिविटी को छोड़कर इन्वायरमेंटल एस्पेक्ट्स पे ध्यान दें। और इसी के कारण इन सब रीजन्स में ये इशू सबसे ज़्यादा देखा जा रहा है, जिसे कि हैंडल करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत, क्योंकि इन्वायरमेंटल डैमेज का कॉस्ट सबसे ज़्यादा होगा एक टाइम पे आके।
और यहाँ पर इन सब चीज़ों पे ध्यान नहीं दिया गया तो ये तीन गुना बढ़ जाएगा, जिससे कि बहुत सारे जो फ्रेश वाटर सोर्सेज हैं या ocean इटसेल्फ बहुत ज़्यादा कंटेमिनेट हो जाएगा और इसको फिर रिवर्ट बैक करना, इसको फिर पहले की परिस्थिति में लाना बहुत ही मुश्किल काम हो जाएगा। तो यहाँ पर ये इशू ध्यान देने लायक है। और ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे सोशल मीडिया चैनल्स पे हमें फॉलो करें, हमारे वेबसाइट पे डिफरेंट कोर्सेज चल रहे हैं उसको ज्वाइन करें और सब्सक्राइब बटन को दबा लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जब भी हम नई वीडियोस डालें उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। Thank you very much, have a nice day.